नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों इंडिया पाकिस्तान जैसी ही कुछ राइवलरी आपको श्रीलंका और बांग्लादेश के मैच में भी देखने मिलती है और एक जबरदस्त मैच होगा कल सुबह छह बजे से। और इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि श्रीलंका के कौन-कौन से प्लेयर्स को टीम में पिक करना है, कैप्टन वाइस कैप्टन कौन होगा और बांग्लादेश के कौन-कौन से प्लेयर्स सही रहेंगे आपकी टीम में। और पहला जो मेरा प्रेडिक्शन है वो ये कि ये मैच श्रीलंका जीत जाएगी। क्यों जीत जाएगी वो हम आगे डिस्कस कर लेंगे। अभी के लिए आप लोग पहला काम ये करो कि Telegram ज्वाइन कर लेना, क्योंकि सुबह छह बजे मैच है और मैं साढ़े पाँच बजे आपको Telegram पे पिच रिपोर्ट, टॉस के बाद की टीम और टॉस अपडेट आपको प्रोवाइड करा दूंगा। करना सिर्फ इतना सा है कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन या कमेंट सेक्शन में चले जाना, वहां पर आपको Telegram का लिंक मिल जाएगा, क्लिक करो और हमारे साथ में Telegram पे जुड़ जाइए। अब बात कर लेते हैं जरा इस मैच के बारे में। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पर प्रेस कर देना, जिससे कि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाए। और दोस्तों साथ ही साथ वीडियो का आगाज लाइक के साथ में करिएगा। चलिए सबसे पहले अगर वेन्यू की चर्चा करें तो मैच होगा ग्रैंड प्रेरी स्टेडियम डलास में और इस मैदान के ऊपर बहुत सारे टी ट्वेंटी मैचेस हो चुके हैं। अगर आप ये देख रहे हो तो ये अंतर्राष्ट्रीय हैं। और इसके अलावा जो भी मेजर लीग टी ट्वेंटी खेली गई थी, ज्यादातर मैचेस इसी ग्राउंड पर खेले गए थे। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे जो टोटल तीन मैचेस खेले गए, तीनों में चेस करने वाली टीम ने कमाल किया है और अलग-अलग तरह के स्कोर देखने मिले हैं। जैसे पाकिस्तान खेली थी तो एक सौ उनसठ बना था, यूएसए ने चेस कर लिया था। इस मैच के तो क्या ही कहने थे, मतलब यूएसए ने पाकिस्तान को पटक दिया। क्या कहोगे आप इसके बारे में, मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। अभी तो मेरे को लग रहा है कि आयरलैंड भी है, आयरलैंड भी इंतजार में है कि पहले तुम पहलो फिर हम पहलेंगे। और इसके बाद यहाँ पे देखेंगे नेपाल एक सौ छह और नीदरलैंड ने एक सौ नौ का स्कोर किया था। यहाँ भी सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया और कनाडा और यूएसए के मैच में भी सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया था। तो ज्यादातर हमें यही देखने मिला है कि जो टीम चेस कर रही है उसको जीतने में आसानी हुई है और उसकी बैटिंग बहुत अच्छी रही है। और बड़ी कमाल की बात मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे तीन विकेट गिरे थे, यहाँ पे भी तीन विकेट गिरे थे और यहाँ पे चार विकेट हमने देखे हैं। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो सेकंड इनिंग में ज्यादा विकेट गिरे नहीं है। और पहली इनिंग की अगर आप बात करेंगे तो यहां पे सात चले गए थे, यहां पे पांच विकेट थे और यहां पे दस विकेट चले गए थे। तो फर्स्ट इनिंग में ज्यादा विकेट जाने के चांसेस आपको देखने मिल सकते हैं। हालांकि मैं श्रीलंका को फेवरेट मान रहा हूं, तो अगर श्रीलंका पहले बैटिंग करती है तो भी मैं ये उम्मीद करूंगा कि छह से सात विकेट श्रीलंका के भी गिर जाएंगे। अब रही बात स्कोर करने वाले प्लेयर की, तो बाबर आजम का चवालीस था, टुक टुक एकेडमी में इनका स्वागत हुआ। रोहित ने पैंतीस का स्कोर किया, नंबर चार पर बैटिंग कर रहे थे और ये ओपन करने आए थे नवनीत, जिन्होंने इकसठ का स्कोर किया था।
और यहाँ अगर हम सेकंड इनिंग की बात करें तो मोनांक पटेल का 50 था, एरोन जॉन्स नंबर चार बैटिंग कर रहे थे, यहाँ पे मैक्स ने चौवन का स्कोर किया। तो अगर मैं दोनों इनिंग्स के प्लेयर स्कोर करने वाले प्लेयर्स की चर्चा करूं तो आपको एक चीज देखने मिलेगी, फर्स्ट इनिंग में भी आपको टॉप ऑर्डर पे थोड़ी सी नजर रखनी होगी, क्योंकि वहां से टॉप थ्री में से आपको एक 40 प्लस का स्कोर आराम से देखने मिलेगा। सेकंड इनिंग की भी अगर बात करूं तो यहां पर भी आपको 40 प्लस का स्कोर टॉप थ्री से देखने मिल जाएगा। अगर आप इस मैच की बात कर रहे हैं ना तो इसमें इनका जो साथी पार्टनर था एंड्रीज एंड्रूज ग्रूज जो थे, एंड्रू गूज, उन्होंने भी 61 का स्कोर किया था और वो नंबर तीन पर बैटिंग करने आए थे। तो इस चीज का ध्यान रखना कि सेकंड इनिंग में भी टॉप थ्री ने स्कोर किया है, पहली इनिंग में भी लगभग लगभग ओपनर ने बढ़िया करके दे दिया है। और रही बात पावर प्ले के विकेट्स की, तो तीन विकेट यहां थे, एक विकेट हमने इसमें देखा था, दो विकेट हमें यहां देखने मिले और सेकंड इनिंग में भी लगभग लगभग एक विकेट आपको देखने मिल जाएगा। तो अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं तो विकेट नॉट कर सकते हो छह ओवर के अंदर आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। स्कोर की बात कर रहे हैं तो 50 प्लस पे मत जाना, क्योंकि 50 प्लस एक भी मैच में हमें दोनों इनिंग्स के अंदर देखने नहीं मिला है। तो यहां पर भी लगभग लगभग अगर 50 प्लस कर भी रहे हो तो ज्यादा बड़ा उसमें इन्वेस्टमेंट मत करिएगा। और यहां पे देखिए सात विकेट मिले थे फास्ट बॉलर्स को, दस विकेट यहां पे फास्ट बॉलर्स के खाते में आए थे और यहां पे चार विकेट फास्ट बॉलर्स ने आपको निकाल कर दिए। तो मैक्सिमम जो हमारा फोकस रहेगा वो फास्ट बॉलर्स के ऊपर रहेगा। यहां पे शादाब खान जैसा स्पिनर होने के बावजूद भी स्पिनर को बहुत ज्यादा विकेट नहीं मिले। जितने भी स्पिनर्स के विकेट है अगर आप काउंट करोगे ना तो ज्यादातर जो स्पिनर्स के विकेट है वो पहली इनिंग के अंदर है। तो ग्राउंड से आपको ये समझ में आ जाना चाहिए कि आपको कैसा पैटर्न तैयार करना है। मेरा मतलब यह है कि पहली इनिंग में स्पिनर को रख सकते हो, सेकंड इनिंग में उतना ज़्यादा फायदेमंद नहीं दिखा है पहले, और अगर सेकंड इनिंग में स्पिनर अगर आपके काम आएंगे तो तब आएंगे जब पहली इनिंग में 200 या 180 का आंकड़ा लगा हो, तब सेकंड इनिंग में स्पिनर काम आ सकते हैं। जैसे यहाँ पे 190 लगा था तब स्पिनर को विकेट मिले थे। ये चीज समझने वाली बात है। फास्ट बॉलर्स का डोमिनेशन है, पावर प्ले में एक से दो विकेट के चांसेस हैं, टॉप ऑर्डर स्कोर करके दे रहा है आपको। ये चीजें जो आपके काम आएंगी टीम कॉम्बिनेशन को तैयार करने में। अब चलिए जरा आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं इन दोनों टीमों के हेड टू हेड मैचेस के बारे में। श्रीलंका ने ग्यारह मैचेस को विन किया है, बांग्लादेश ने पांच मैचेस जीते हैं। पिछली बार यह 2024 में 9 मार्च को आमने सामने हुई थी, तब कुशल मेंडिस ने छियासी बनाया था और नुवान तुषारा के पांच विकेट थे। तुषारा को कैप्टनसी के लिए अलग कर लो। फिर है दोस्तों रिशाद हुसैन ने तिरपन किया था, तस्कीन अहमद के दो विकेट थे, कुशल मेंडिस ने छत्तीस बनाया था, पथिराना के दो विकेट थे और नजमुल हुसैन शेंटो ने तिरपन का स्कोर किया। यहां पे एक मैच श्रीलंका ने जीता, एक मैच बांग्लादेश के खाते में गिर गया था। अब बात कर लेते हैं दोनों टीम्स के रिकॉर्ड्स के बारे में। सबसे पहले हम श्रीलंका के प्लेइंग इलेवन देख लें तो ओपन करने निसांका मेंडिस, फिर कमिंदु मेंडिस आएंगे, फिर सदीरा समर विक्रमा, चरिता असलांका और एंजेलो मैथ्यूज आपको मिलते हैं। गेंदबाजी कुछ इस तरह की आपको देखने मिलेगी कि पहला ओवर आपको देखने मिल जाएगा। यहाँ पे मैं आपको आगे क्लियर करता हूँ, यहाँ पे देखिएगा एंजिलो मैथ्यूज जो है वो पावर प्ले के अंदर आपको दो ओवर करके देते हैं, नुवान तुषारा पावर प्ले के अंदर आपको तीन ओवर करके देते हैं और डेथ ओवर की गेंदबाजी आपको मिलती है मतीशा पतिराना से। अब पतिराना जो है ये आपके लिए ग्रैंड लीग, स्मॉल लीग दोनों जगह में कैप्टनसी का काम कर सकते हैं, स्पेशली अगर पहली इनिंग के अंदर गेंदबाजी कर रहे हैं, क्योंकि यह आपको कम से कम दो और मैक्सिमम तीन ओवर ऐसा होगा जो चौदह ओवर से लेकर बीस ओवर तक आपको करके दे जाएंगे। अब इस मैदान पर इस टीम ने पहले कभी कोई मैच नहीं खेला है, तो सीधे हम इन इस इन प्लेयर्स के रिकॉर्ड की चर्चा करते हैं। सबसे पहला नाम आपको मिलता है पतुम निसांका का, जिन्होंने अगर आप वार्म अप मैचेस देखें और ये मैच देखोगे तो तीन रन बनाए थे पिछले मैच में। हालांकि साउथ अफ्रीका सामने थी और पिच बहुत गंदा था। अब बांग्लादेश ने दो मैच खेलकर, बांग्लादेश के सामने दो मैच खेलकर इन्होंने बनाया है चवालीस रन, जिसमें इनका 24 का हाईएस्ट है। और अगर आप 2023 से 2024 तक इनका रिकॉर्ड देखोगे तो 13 इनिंग में कितने 50 हैं, सिर्फ एक 50 है। तो देखा जाए तो 12 इनिंग के बाद में एक 50 निकल कर आ रहा है। तो ये खिलाड़ी बहुत हद तक आपके लिए रिस्की पिक है, क्योंकि 12 इनिंग का इंतजार, अगर आपको लग रहा है कि आज ही वो दिन है कि भैया ये अपनी कुंडली पे मारेंगे लात और बना देंगे 50, तो फिर वो आपकी मर्जी है। राइट आर्म फास्ट बॉलिंग के सामने इनको दिक्कतें रही हैं, सामने वाली टीम के पास में है right arm fast Taskin Ahmed, जो कि इनको परेशान कर सकता है। फिर इसके बाद आपको अगला नाम मिलता है मेंडिस। कुशल मेंडिस इस टीम के थोड़े बढ़िया बल्लेबाज, थोड़े से बढ़िया वाले बल्लेबाज हैं। अब बांग्लादेश के सामने इन्होंने आठ मैच खेलकर चौवन के एवरेज को मेंटेन किया है। तो स्मॉल लीग में अगर सेफ वाइस कैप्टन चाहते हो तो इनको कर सकते हो। चूंकि हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं, हम यहाँ पे देख रहे हैं कि थोड़ा सा बॉलिंग फ्रेंडली विकेट्स आए हैं, इस वजह से मैं सिर्फ वाइस कैप्टन की सलाह दे रहा हूँ, नहीं तो मैं इनको कैप्टन की सलाह देता। अभी फर्स्ट इनिंग में ज़्यादातर मैचेस में स्कोर कर जाते हैं, पिछले मैचेस में, पिछले मैच में भी जो थोड़ा बहुत स्कोर किया था वो इन्हीं ने किया था, उन्नीस रन बनाए थे। कमजोरी इनकी कुछ भी नहीं है, पहले बैटिंग कर रहे हैं तो वाइस कैप्टन तक लेके जा सकते हो। और पिछले एक साल में भी चार पचास कर चुके हैं, हर चौथी पारी में एक पचास आ जाता है। फिर है इसके बाद कमिंदु मेंडिस। कमिंदु मेंडिस ने बांग्लादेश के सामने तीन पारी में अड़सठ रन बनाया है। गेंदबाजी करते हैं दोनों हाथों से, दोनों हाथों से मतलब जब राइट हैंड बैट्समैन सामने होता है तो उल्टे हाथ से गेंदबाजी करते हैं और जब लेफ्ट हैंड बैट्समैन सामने होता है तो सीधे हाथ से गेंदबाजी करते हैं। और यहाँ पे अगर आप देखोगे बांग्लादेश के सामने रिकॉर्ड और टी ट्वेंटी आई में ट्वेंटी सिक्स का बैटिंग एवरेज है, जिसमें एक पचास है। विकेट हालांकि नहीं है, लेग स्पिन इनको थोड़ा ज़्यादा परेशान करती है। सामने वाली टीम के पास में वो है ज़रूर, लेकिन शायद वो इस मैच में खेल नहीं पाएंगे। रिशाद हुसैन उनका नाम है। फिर इसके बाद नंबर चार पे आपको मिलते हैं सदीरा समर विक्रमा। दोस्तों मैं आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा, हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल समझाऊंगा कि कौन क्या कर सकता है, लेकिन आप अपना से इतना अपना इतना सा काम करिएगा कि वीडियो को लाइक कर दिया करो। अगर आपको कोई दिक्कत लगती है कमेंट कर सकते हो, मुझे Instagram पे मुझसे पूछ सकते हो, मैं आपको जवाब दूंगा। लेकिन वीडियो को पूरा देखा करो और लाइक और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा।
बांग्लादेश ने, बांग्लादेश के सामने इन्होंने तीन मैच खेलकर बनाया है पिचहत्तर रन, एक बार पचास से ऊपर का स्कोर किया है, बढ़िया खेला है। और टी ट्वेंटी आईज में इनका ट्वेंटी वन का बैटिंग एवरेज है, दो पचास है। पहले बैटिंग करते हुए दो पचास किए हैं और ऑर्थोडॉक्स के सामने इनको दिक्कत आई है। ऑर्थोडॉक्स के सामने ये चार बार आउट हो चुके हैं मात्र छब्बीस गेंदों में। बॉल खेली है छब्बीस, आउट हुए हैं चार बार और एवरेज है पाँच का। ये चीज़ थोड़ा सा देखने लायक है। और पिछले मैच में भी ऑर्थोडॉक्स केशव महाराज ने इनको आउट किया था। अब यहाँ पे अगर आप बात करेंगे तो शकीब अल हसन है जो कि क्वालिटी गेंदबाज हैं, तो दिक्कतें इनके लिए थोड़ी सी ज़्यादा रहेंगी और मैं इनको थोड़ा सा छोड़ के चलने वाला हूँ। फिर इसके बाद चरिता असलंका, बांग्लादेश के सामने बनाया है इन्होंने पांच पारी में एक सौ छप्पन रन और अस्सी रन का स्कोर था और एक पचास था। बाकी अगर आप इनके पिछले एक साल का रिकॉर्ड देखोगे तो चौदह इनिंग में दो पचास है। अभी हम नंबर पाँच पर आ चुके हैं और नंबर पाँच तक आते आते हमें सिर्फ ये देखने मिला है कि ये दूसरा ऐसा प्लेयर है जिसने कम मैचेस खेल के ज़्यादा पचास बनाए। मतलब पहला था हमारे लिए कुशल मेंडिस जिन्होंने हर चौथी पारी में पचास बनाया था, और ये दूसरा नाम है चरिता असलांका का जिन्होंने हर सातवीं पारी में अपनी टीम को पचास बनाकर दिया है। जबकि अगर आप इनका बैटिंग डाउन देखोगे तो नंबर पाँच या नंबर छह पर खेलते हुए नजर आएंगे। फिर इसके बाद अगला जो किया है सदीरा समर विक्रमा ने, जिन्होंने हर नौ पारी के बाद में पचास बनाया है। तो अगर आप इस तरीके से चल रहे हो तो पहला कुशल मेंडिस आपके लिए बढ़िया पिक है और फिर आपके लिए चरिता असलांका बेहतर पिक है। अब है दोस्तों यहाँ पे राइट आर्म फास्ट बॉलिंग जो कि इनको परेशान करती है। बैटिंग एवरेज इनका राइट आर्म फास्ट के सामने तेरह है। आपको तस्कीन अहमद मिल जाएंगे, पिछले मैच में भी इनको राइट आर्म फास्ट बॉलिंग ने ही आउट किया था। हालांकि जो सामने जो टीम थी पिछले मैच में उनके पास सारे ही राइट आर्म फास्ट बॉलर थे। फिर इसके बाद है वानिंदु हसरंगा। वानिंदु हसरंगा ने दो विकेट निकाला। अब परिस्थितियां चाहे जैसी भी हों इनको विकेट मिलता है, मतलब बढ़िया गेंदबाज हैं। आप इनका रिकॉर्ड भी देख सकते हो कि इन्होंने उनतीस मैचेस खेलकर अड़तालीस विकेट निकाले हैं। तो ये रिकॉर्ड बताता है कि ये विकेट टेकर गेंदबाज हैं। अब जब आपके पास में एक ऐसा प्लेयर है जो आपको इजीली दो विकेट तक निकाल कर दे सकता है तो वो आपकी कैप्टनसी की बढ़िया चॉइस बनता है। तो वानिंदु हसरंगा आपके लिए कैप्टन रहेंगे। स्मॉल लीग खेल लो, आपके वैसे ओपोनेंट के भी कप्तान वानिंदु हसरंगा होंगे तो कोई दिक्कत नहीं कि अगर नहीं भी चले तो, और थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं। पिछले मैच में इन्होंने जोश जोश में आके ऊपर बैटिंग करने आए थे और आउट होकर चले गए थे। राइट आर्म ऑफ ब्रेक इनको थोड़ा दिक्कत देता है, फास्ट बॉलिंग दिक्कत देती है, चूंकि ये हिटर अच्छे हैं तो थोड़ी बहुत हिटिंग कर लेते हैं, ये आपको रखना पड़ेंगे। फिर इसके बाद है एंजेलो मैथ्यूज। ये खिलाड़ी बहुत आपके लिए ऐसा रहेगा अंडररेटेड प्लेयर, मतलब लोगों की नज़र नहीं है इस खिलाड़ी पे, लेकिन ये पंद्रह रन बीस रन के छोटे छोटे कैमियोज आपको खेल कर देगा और उसमें दो विकेट निकाल कर दे जाएगा। नई गेंद के साथ में गेंदबाजी करता है, सामने वाली टीम भी एक एवरेज टीम है तो पॉसिबल है कि एक आधे विकेट आ सकता है, तो इस खिलाड़ी को भी टीम में पटक लीजिएगा। लेफ्ट आर्म मीडियम इनको परेशान करता है मुस्तफिजुर रहमान और शरीफुल इस्लाम, दो इस तरह की गेंदबाज इस टीम के पास में मौजूद हैं। फिर आपको अगला नाम मिलता है दसुन शनाका का। दसुन शनाका के बारे में मैंने एक लाइन आपको पहले किसी मैच में कही थी, जब अधिकतर मैचेस में मैं कह देता हूँ कि जब जब इनकी टीम बिगड़ेगी, मतलब जब जब इनकी टीम काम नहीं करेगी तब तब ये खिलाड़ी आपको स्कोर करके देगा। मतलब जब जब ये टीम ऐसा है कि थोड़ी डगमगाएगी ना, ये खिलाड़ी स्कोर करके देता है। तो दसुन सनाका को उस कंडीशन के लिए टीम में रखना जब आपको लग रहा है कि टॉप ऑर्डर बिल्कुल नहीं चलेगा। अगर आप पिछले मैच की बात करेंगे तो दस नौ रन प्लस एक विकेट, मतलब लगभग लगभग ड्रीम टीम में अपनी एंट्री बनाई थी इन्होंने। और बांग्लादेश के सामने चौंतीस का बैटिंग एवरेज है, तेईस चौबीस में सत्ताईस का बैटिंग एवरेज है और एक पचास इन्होंने किया है। बारह इनिंग में ग्यारह विकेट ये निकाल चुके हैं और सेकंड इनिंग में दस इनिंग में ग्यारह विकेट इन्होंने करके दिए थे। इसके बाद अगला नाम है तीक्षाना का। तीक्षाना का बांग्लादेश के सामने तीन विकेट और वैसे तेरह विकेट है। ये खिलाड़ी भरोसे वाला नहीं है, कभी कभार इकट्ठे निकाल देता, कभी कभार नहीं मिलते इसे विकेट। फिर इसके बाद नुवान तुषारा पहले पांच विकेट इस टीम के सामने मार चुके हैं, इस पे नजर रख लीजिएगा। पहले गेंदबाजी कर रहा है तो पांच विकेट है, सेकंड कर रहा है तो पांच में सात विकेट है। और इसके बाद है पतिराना, इस खिलाड़ी को तो आपको कैप्टन करना है, स्पेशली अगर पहले गेंदबाजी कर रहे हो तो। अब हम बात कर लेते हैं दूसरी टीम के बारे में। तो दूसरी टीम जो है हमारी वो है यहाँ पे बांग्लादेश। बांग्लादेश की अगर हम देख रहे हैं तो तंजीद हसन, सौम्य सरकार, लिटन दास, नजमुल हुसैन शैंटो, शाकिब अल हसन, ये बैटिंग ऑर्डर आपको देखने मिल सकता है। और पॉसिबल है कि यही दोनों आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। सौम्य सरकार कुछ एक आधे ओवर की गेंदबाजी कर सकते हैं। अब रही बात गेंदबाजी की, तो पहला ओवर आता है मुस्तफिजुर रहमान का, फिर आपको मिलता है तस्कीन अहमद, फिर आपको मिलते हैं शरीफुल इस्लाम, ये पावर प्ले के इनके गेंदबाज हैं। फिर आपको जो मिडिल ओवर्स में गेंदबाजी देखने मिलेगी वो होगी एक तो शाकिब अल हसन से और मेहंदी हसन से, ये इनके पांच गेंदबाज हैं। अगर इनमें से किसी की धुनाई होती है तो महमूदुल्लाह एक ओवर लेकर आ सकते हैं और एक आधे ओवर सौम्य सरकार आपको करते हुए नजर आएंगे। अगर जरूरत नहीं पड़ी तो ये गेंदबाजी नहीं करेंगे। अब यहाँ पे अगर हम देखते हैं जो बांग्लादेश का भी खैर वेन्यू रिकॉर्ड इस मैदान पे नहीं है, सीधे हम चलते हैं इनके प्लेयर्स रिकॉर्ड पे। तंजीद हसन जो पहला नाम है जिन्होंने टी ट्वेंटी आईज में सात मैच खेलकर बनाया है दो सौ अड़तीस रन, लगभग अड़तालीस का बैटिंग एवरेज है और तीन बार पचास से ऊपर का स्कोर ये कर चुके हैं। सेकंड बैटिंग करते हुए दो पचास है। हालांकि अभी तक छोटे स्तर पे तो बढ़िया परफॉर्मेंस दिया है, लेकिन इस लेवल पर कैसा खेलेंगे ये देखने लायक बात होगी। इसके बाद है सौम्य सरकार, श्रीलंका के सामने ऐसा कोई कमाल नहीं है। बाईस से लेकर चौबीस की बात करेंगे तो बैटिंग एवरेज सत्रह का है। गेंदबाजी इनसे कराई नहीं जाएगी, बहुत रेयर चांस होंगे कि गेंदबाजी मिलेगी। राइट आर्म फास्ट बॉलिंग जो है वो इनको थोड़ा दिक्कतें देती है। बैटिंग एवरेज इनका छः का है। पतिराना यहाँ पे मौजूद है, तुषारा मिल जाते हैं। फिर इसके बाद है लिटन दास, जिन्होंने श्रीलंका के सामने छह मैच खेलकर एक सौ दो बनाया है, तैंतालीस का हाईएस्ट है। पहले बैटिंग करते हुए दो पचास है, सोलह इनिंग में दो बार पचास, मतलब एक पचास बनाने के लिए इस्तेमाल की है आठ पारियां। आठ पारी बनाने, आठ पारी का इस्तेमाल किया है एक पचास बनाने में। ऑफ स्पिन इनको परेशान करती है। तीक्षाना जो है वो आपको पावर प्ले में भी नजर आ सकते हैं, वो इनके लिए दिक्कतें खड़ी करेंगे। इसके बाद है नजमुल हुसैन शैंटो, ये श्रीलंका के सामने तीन में चौहत्तर और एक पचास कर चुके हैं और पिछले एक साल के अंदर इन्होंने भी दो बार पचास से ऊपर का स्कोर किया है। आप यहाँ पे एक सिलेक्शन तय कर सकते हो, कैसा कि आपको लिटन दास टीम में चाहिए या फिर आपको चाहिए नज, नजमुल हुसैन शैंटो। इन दोनों में से एक रख लो रखोगे ना तो पॉसिबल ये होगा कि एक ही खिलाड़ी स्कोर करके देगा, या फिर ये होगा कि दोनों 25-30 25-30 करके दे जाएंगे। मतलब बहुत हद तक इन दोनों में से एक खिलाड़ी आपको स्कोर करके दे जाएगा। राइट आर्म ऑफ स्पिन जो है वो इनको परेशान करती है, जिसमें आप देखेंगे इनका बैटिंग एवरेज सिर्फ 17 का है। इसके बाद आपको मिलते हैं शाकिब अल हसन। शाकिब अल हसन की अगर बात करेंगे तो 22 से लेकर 24 तक इनका बैटिंग एवरेज आपको मिलता है 27 का। चूंकि गेंदबाजी भी कर रहे हैं, चार ओवर की गेंदबाजी है, तो ये खिलाड़ी आपके वाइस कैप्टनसी में बहुत काम आ सकता है। पर आपको एक बात बता दूं कि रिसेंटली इन्होंने गेंदबाजी से वो कमाल करके नहीं दिखाया है जैसा कमाल ये पहले किया करते थे। अब ऐसा नहीं कि विकेट नहीं निकाल सकते, लेकिन आप परफॉर्मेंस देखोगे तो पिछले एक से दो सालों में 27 में 29 विकेट है, मतलब पर मैच में एक आध एक विकेट वाली स्थिति बन रही है। इसीलिए वाइस कैप्टन की सलाह दी है मैंने इन्हें। इसके बाद अगला नाम है तोहिद हृदय का, जिनका बैटिंग एवरेज आपको 30 का मिलता है, दो बार 50 से ऊपर का स्कोर है और पहले बैटिंग करते हुए ये दो बार 50 से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं। श्रीलंका के सामने हालांकि तीन में सिर्फ 40 बनाया है। फिर इसके बाद महमूदुल्लाह, जो काम दसुन शनाका करते हैं उनकी टीम के लिए, वही काम यहां करते हैं महमूदुल्लाह बांग्लादेश के लिए। मतलब जब पूरी टीम नहीं चलेगी तब महमूदुल्लाह आपको 25 30 40 का स्कोर करके देके जाएंगे। हाल फिलहाल की स्थिति में बैटिंग डाउन बहुत नीचे है, रिस्क लेने की आवश्यकता स्मॉल लीग में तो बिल्कुल नहीं है। लेग स्पिन इनको परेशान करती है, अगर आपको लग रहा है कि टॉप ऑर्डर नहीं चलेगा तब आप इनको अपनी टीम में जगह दीजिएगा। इसके बाद मेहंदी हसन है, 18 इनिंग 14 विकेट इनके खाते में है। पहले गेंदबाजी कराओगे तो 9 निकाल देते हैं, 10 में सेकंड इनिंग कराओगे तो 8 में 5 विकेट है। बैटिंग इनकी उतनी बेहतर नहीं है। तस्कीन अहमद की बात करेंगे तो ये अच्छा गेंदबाज है, 28 में 42 विकेट है, पहले गेंदबाजी करते हुए बढ़िया परफॉर्मेंस किया है, सेकंड में भी अच्छा है। फिर इसके बाद है एम रहमान, अभी रिसेंटली जो इन्होंने आईपीएल खेला था ना उसमें बहुत अच्छी गेंदबाजी की है। यहाँ पे आप उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं देख पाओगे, 34 में 35 है, लेकिन आईपीएल में जो परफॉर्मेंस किया था उस बेसिस पे मैं टीम में इन्हें जगह दूंगा। बाकी ये परफॉर्मेंस, ये रिकॉर्ड रखने लायक नहीं है इनका। फिर इसके बाद शरीफुल इस्लाम 23 में 24 विकेट है, पहले गेंदबाजी कराओगे तो 14 में 13 है, सेकंड कराओगे तो 9 में 11 है। अब जरा कैप्टन वाइस कैप्टनसी की चर्चा कर ली जाए। कैप्टन वाइस कैप्टनसी में ये जो तीन नाम है ना, यहाँ पे आपकी पूरी गाड़ी खत्म हो जाएगी। आप स्मॉल लीग खेल लो, ग्रैंड लीग खेल लो, मिनी लीग खेल लो, 90% चांसेस हैं कि इन तीन में से एक प्लेयर तो कैप्टन आ जाएगा, एक आधे प्लेयर इनमें से वाइस कैप्टन भी संभावित है कि आ ही जाएगा। बाकी एम रहमान, कुशल मेंडिस और नजमुल हुसैन शैंटो पे आप थोड़ा सा रिस्क उठा सकते हो। अब कॉम्बिनेशन की अगर बात करें तो सबसे पहले आप लोगों ने अगर रियल 11 एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो मेरे Telegram पे जाना, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से रियल 11 डाउनलोड कर लो। यहाँ पे आपको लूडो मिलता है, यहाँ पे आपको पॉइंट लूडो मिलेगा, यहाँ पे आपको स्पीड लूडो मिलेगा, आपको यहाँ पे फैंटेसी मिलती है, ट्रेडिंग मिलती है, बहुत सारे ओपिनियन ट्रेडिंग है, बहुत सारे मतलब एमवीपी मतलब कितने सारे गेम्स मिलते हैं, आप जो चाहो जैसा चाहो अपने मन मुताबिक खेल सकते हो। आ, लिटन दास और कुशल मेंडिस है, नजमुल हुसैन शैंटो, पी निशांका है, शकीब हसन, मेहंदी हसन और इसके बाद आपको मिलता है दसुन सनाका, मैथ्यूज, रहमान, पतिराना और हसरंगा है। चेंजेस पॉसिबल है, कुछ चेंजेस होंगे टॉस के हिसाब से, तो वो मैं Telegram पे शेयर कर दूंगा। Telegram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में दिया है, ज्वाइन कर लेना। और ध्यान रखना, this game may be habit forming और financially risky, so please play responsibly. मिलता हूं मैं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, जय महाकाल।